नमस्कार, आप देख रहे हैं इन खबर। आईपीएल दो हज़ार इक्कीस के ग्यारहवें मुकाबले में पंजाब किंग्स को दिल्ली कैपिटल्स से हार का सामना करना पड़ा। मैच के दौरान पंजाब के गेंदबाज रनों पर अंकुश नहीं लगा सके, साथ ही पंजाब के फील्डर्स ने भी कुछ अहम कैच छोड़े। हालांकि पंजाब किंग्स के दीपक हुड्डा ने मैच के दौरान एक ऐसा कैच भी पकड़ा जिसे देखकर सब हंस पड़े। यह कैच ऋषभ पंत का था। वैसे तो कैच आसान था, लेकिन हुड्डा इसे सही से पकड़ पाने में नाकाम रहे। दीपक ने गेंद को मानो हवाई जहाज बना दिया, जो कभी टेक ऑफ करता तो कभी लैंड होने लगता। इसके चलते चार कोशिशों के बाद गेंद उनके हाथ में सही से आई। गेंद को पकड़ लेने के बाद दीपक हुड्डा खुद ही हंसने लग गए और कुछ पल के लिए मैदान में ही लेटे रहे। वहीं कमेंटर्स भी हुड्डा को इस तरह कैच लेते देखकर हंसी नहीं रोक पाए। यह घटना दिल्ली की बैटिंग के दौरान अठारहवें ओवर में हुई। उस समय दिल्ली को जीत के लिए अठारह गेंद में सोलह रन की जरूरत थी। स्ट्राइक पर ऋषभ पंत थे और ओवर रिचर्डसन लेकर आए। उनकी गेंद धीमी गति की रही और मिडिल स्टंप पर पड़ी। पंत ने इस पर पुल शॉट लगाना चाहा, लेकिन गेंद सही से बल्ले पर नहीं आई। ऐसे में गेंद लॉन्ग ऑन की तरह गई। यहाँ पर दीपक हुड्डा आगे दौड़कर आए और कैच को लेने की कोशिश की, लेकिन गेंद उनके हाथ से निकल गई। उन्होंने फिर से पकड़ने की कोशिश की, इस बार गेंद हवा में थोड़ी ऊपर गई। इस बार बाएं हाथ से गेंद पकड़ना चाहा, लेकिन गेंद हाथ नहीं आई। फिर से उन्होंने कोशिश की और इस बार दाएं हाथ में गेंद आ गई। फिर गेंद को दोबारा फिसलने नहीं दिया। इस तरह से चार कोशिशों के बाद गेंद उनके हाथ में आई। फिर वे मैदान पर लेट गए और हंसने लगे। दीपक हुड्डा फिर उठे और सही से कैच लपकने की अपील की। हालांकि अंपायर को सही से गेंद नहीं दिखी थी। थर्ड अंपायर की मदद ली गई और इसमें कैच सही मिला। ऋषभ पंत को जाना पड़ा। उन्होंने सोलह गेंद में एक छक्के से पंद्रह रन बनाए। हालांकि पंत को आउट करने का भी पंजाब को खास फायदा नहीं हुआ। मार्क्स स्टोइनिस और ललित यादव की नाबाद पारियों से दिल्ली ने उन्नीसवें ओवर में जीत दर्ज कर ली। इस जीत के साथ दिल्ली अंक तालिका में दूसरे नंबर पर चली गई है। वहीं पंजाब सातवें स्थान पर रह गया है। आगे के अपडेट पर बनी रहेगी हमारी नज़र। आप देखते रहिए इन खबर।
इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।